हेलो दोस्तों, हमारे आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे top five courageous dog breeds के बारे में, जो कि काफी पावरफुल और सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट dog breeds भी मानी जाती है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नंबर वन पर है pitbull. Pitbull one of the most popular dog breed है। इसे आप dangerous dog भी कह सकते हैं, पर ये जितने डेंजरस माने जाते हैं उतने लॉयल और प्रोटेक्टिव भी होते हैं। pitbull जब एग्रेसिव हो जाते हैं तब किसी पर भी हमला कर सकते हैं। दोस्तों कोई भी dog खतरनाक नहीं होता, अगर होता है तो सिर्फ हमारी गलती की वजह से, क्योंकि आप किसी भी dog breed को ट्रेन और सोशलाइज नहीं करते, पूरा दिन बांध कर रखते हैं, तब वो dog चिड़चिड़ा और एग्रेसिव हो जाता है। pitbull dog अपने ओनर के लिए कुछ भी कर सकते हैं। pitbull किसी भी टास्क को पूरा करने के लिए हमेशा रेडी रहते हैं और अपनी बॉडी से भी भारी वजन खींचना इनके लिए बाएं हाथ का खेल है। अगर आप इन्हें पालना चाहते हैं तो आपको इन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग देनी होगी, सोशलाइज करना होगा और इनका ओनर भी स्ट्रांग होना चाहिए। इनका खाना भी अच्छा होना चाहिए। इन्हें हेल्दी रखने के लिए, इनकी बॉडी मेंटेन रखने के लिए और इन्हें फिट रखने के लिए हेल्दी खाना बहुत ही जरूरी होता है। अभी अगर इनके अटैक के किस्से सामने आ रहे हैं तो इनका रीजन भी यही होगा, प्रॉपर ट्रेनिंग और सोशलाइज ना करना। नंबर टू पर है wolf hybrid. ये एक हाइब्रिड dog है। इन्हें वुल्फ यानी भेड़िए के साथ क्रॉस करके बनाया गया है। इनमें भेड़िए के कई लक्षण पाए जाते हैं। ये dog अपने ओनर के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ये dog हद से ज्यादा वफादार होते हैं, लेकिन एक प्रॉपर ट्रेनिंग के बाद, क्योंकि इन्हें पालना कोई बच्चों का खेल नहीं, क्योंकि अगर ये एक बार आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए तो फिर ये किसी की भी नहीं सुनते, इसलिए इन्हें बचपन से ही प्रॉपर ट्रेनिंग की जरूरत होती है। नंबर थ्री पर है kangal dog. Kangal dog इन्हें कौन नहीं जानता। ये dog काफी पावरफुल और स्ट्रांग होते हैं। इनका इस्तेमाल लाइव स्टॉक की गार्डिंग में किया करते थे, जैसे कि भेड़ बकरियों या दूसरे पालतू जानवरों को जंगली जानवरों से प्रोटेक्ट करने के लिए, जैसे कि भालू, लोमड़ी वगैरह। kangal dog अगर ग्रुप में यानी कि एक पेयर में होते हैं तो बड़े से बड़े जंगली जानवर से भिड़ जाते हैं। ये दिन में तो बड़े ही शांत रहते हैं, लेकिन शाम होते ही अलर्ट हो जाते हैं, क्योंकि इन्हें पता होता है कि रात के टाइम में जंगली जानवरों का खतरा बढ़ जाता है। इससे आप ये तो समझ गए होंगे कि ये कितने इंटेलिजेंट होते हैं। नंबर फोर पर है German shepherd. German shepherd one of the most loyal और इंटेलिजेंट dog breed है, जिस वजह से ये dog army, police force, search and rescue mission और गार्डिंग इन सभी कामों के लिए मशहूर हैं। German shepherd हमेशा अपने दिमाग का सही इस्तेमाल करते हैं और कोई भी काम सीखने के लिए रेडी रहते हैं। German shepherd अपने ओनर के लिए बहुत ही ज्यादा प्रोटेक्टिव और लॉयल होते हैं, लेकिन अगर इन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग ना दी जाए, सोशलाइज न करवाया जाए तो ये भी डेंजरस हो सकते हैं और अटैक भी कर सकते हैं। नंबर फाइव पर है tosainu. सीधी सादी दिखने वाली इस dog breed को फाइटिंग dog के लिए ब्रीड किया गया था। पहले के टाइम में इन्हें as a fighting dog use किया करते थे, लेकिन आज के टाइम में इनका ज्यादातर इस्तेमाल गार्डिंग के लिए किया जाता है। इनका शरीर काफी भारी भरकम होता है और ये अपने ओनर को प्रोटेक्ट करने के लिए अटैक करने से भी पीछे नहीं हटते। अगर इन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग ना दी जाए तो फिर ये अपने मन की करते हैं, किसी की भी नहीं सुनते, जो कि काफी खतरनाक साबित हो सकता है। चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।